इमाम मालिक रह्मतुल्लाले मसरदे दर्स पर बैटे हुए एक शक्त आया कहा कि हजरत एक मसला पूछना है कहा कि मेरे पास एक तूटी थी तूटी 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 तूट प्राइकर के बेचा थी ये तूती बराबर बोलती रेती है। वो जूट तो मैंने ये कसम खा ली थी कि अगर ऐसा नहीं है तो मेरी बीवी पर तलाब तो कहा कि प्राबलम क्या है। कहा कि हजरत वो तूती लेकर के वापस आया है। कहता ही ये तूती पकड़ और मेरा एक हजार रुपया वापस पका। मैंने पूछा वो क्यूं। कहा कि तूने कहा था कि ये तूती बराबर बोलती रेती है। लेकिन ये कभी-कभी चुप हो जाती है। हजरत वो तो तूती मैंने रख लिया एक हजार रुपया जो देना था वो तो दे दिया मैंने। परेशानी ये कि मेरी बीवी पर तलाग पड़ी की नहीं पड़ी। तूने ये कहा था कि वो तूती बराबर बोलती रेती है। अगर ऐसा नहीं हो तो तो मेरी बीवी पर तलाग पड़ गई है। बिचारा मू लगता करके दर्स जे बार निकला हजरत इमाम जानी पीछे लग गए। कि मामला क्या है। बीवी हाथ से जा रही है। तो मेरी बीवी पर तलाग और कभी कभी ये चूप हो जाती है। तो काया कि उस्ताद मौतरम ने क्या सत्रा दिया। एमाम मालिक बहुत बड़़ए एमामें से एक है। सबसे पहले हदिए की किता भी नी किये। मौताद मालिकां। जिया। इतने बड़़ए एमाम है। और आप कैथे हैं कि भाई ये भी बारती है। खर कर कैना ही ना कि कहरा हुआ हैुआ है थलाप हो गई का कि मेरे उस्ताज हमाम kend में कह 27 अभी कले रहे हा तलाप नए हुए अब भोलो शागिर्द कहरा तलाप नहीãy उस्ताज यह कहरा है तलाप हो गई और दोनों इमाम रहे है चार्ण अमाम में इमाम शाफई का मौकिफ क्या है कि तलाक नहीं हुई और इमाम माली का फत्वा क्या है उनका इश्टिहाद क्या है कि तलाक हो गई अब बताईए हो गई और नहीं हुई दोनों बरावर है जा है खुरान एक जमने का ना और हां दोनों बरावर नहीं हो सकते हैं यस और नो दोनों एक जड़े ज़्मा नहीं हो सकते हैं इस्टिह को गहते हैं इस्टिहाद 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 इस्टि एक एमाम कहे रहा है कि तराफ हो गई एमाम मालिक रह्मत अलाल परमारे और एमाम इशावई परमारे तराफ नहीं हुए खुश हो गया पिर बात कर क्या है हजरा के कहिदा मामला है आप परमारे कि तराफ हो गई और आपका शागिर इमान शावई वो कह रहे हैं कि तराफ नहीं हुए काजि भी लो उसको किसने कहा वो ने शावई ने कहा कि मेरे बच्चे तुने क्या कहा तुने मेरे फत्वे पर इतरास किया तुमेरा शागिद है नुक्ता ये मिला कि छोटे को हक हासल है कि बड़े के फत्वे को उपर इतरास करें ये नुक्ता मिला और अगर मस्वा तुन साविध हो जाए तो बड़े को चाहिए कि छोटे की तलील मान पर इतरास करें आज मामले यही है कि मसहले की तखलीद वाज़ हो जाने के बाद भी अपनी नाग बचाने के लिए लोग अपने मसाइल से और अपने मौकिफ से रुजू नहीं करते तमाम मसीबतों की जड़ यही है यह मसीबत सब कहोनी चाहिए खास्तों से उलमा के दम्यान से तो कहराएविक थलाभ नहीं ऊई मेरे बच्चे तेरी दलील क्या कहा कि मेरी दलील एक हदीश है का कि हदीश पेश कर अब वो जो हदीश हद्एमाम शाचपई ने पेश की थी मैं हद्एमाम शाचपई की वखिह रहीamiliar उससे सिंतलक हाल बद्दध भो गार्शल इलेहा वकील हु बश्ईर बश्ईर फसक्रित फगाल वाल्लाह मा लकी अलेगा विन शेख फजाएत रसूल आप अलाहि अलेही नफटत फगाल लेसल के अलेही नफटत फगाल अंता तद्द फी बेद उम्म शरीक फगाल तिलक इमरात यब शाहा अस्चाबी इतदी इन अबन अम मत्तूम फइन्न हु रजल राम तदवईन थियाबं वल्म्मा हललत फगा दिनी उन्म्मा हललत जकरत लह अन्म वाबियत अबन आप सुपियान बाबा जहम खटबानी वकाल रसूल इस लो अम्मा अब्ड़ जह ओर सुख्रुकु ला माल लहू इनकही उसामता मसईडिन। वकरिहतु वकाल इनकही उसामता फ़नकहतु। फज्णाल्लाई फी खेरम वगतु। रवा हुम उसलिंव फी कितब इतलाउ। हदरत इमाम मुस्लिम रह्मा उल्ला इस अधीस पर कोई से किताब उतलाक के अंदर टैली कर लो कहीं दरूज़र नहीं है एक लफ्ज भी एक सफ़े के उपर यह इन गायत मैंने पूरी पढ़ दिया जैसा कि अपनी आधित के मताब के पूरी पढ़ दिया यह हदरत इपातिमा बिंदर कायस फर्माती है कि उनके शोहर अबू हफ्स ने उनको तराक बत्ता दे दिया तराक बत्ता का मतलब समस्ते हैं इसका मतलब यह हुआ कि अगर फोन से भी तलाक दे दिया और आवास पहचान ली जाए तो तलाक बजाती है जी फारसला इलिहा वकीलहु मिशाईरिक उज्जों के साथ अपने वकील को भीड़ा हुने गुस्से ने आ गई हूँ पसाखिदा तो इसको उपर बरस पड़ी है इतने दिनों मेरे साथ आ थोड़ी सी जो भेज रहा है मैंने लेदी तो उसने कसम कहा करके कहा देख तेरा हमारे उपर पुछ नहीं यह तो इहसान हम तुझे दे रहे मेरा जो मौकिल है इहसान हम तुझे दे रहे आ इसे कैसे भाग करके वो नभी एकुम सल्लाव के पास आई पूरा मसाला बेहन के कि अल्ला एक रसूल तला के बत्ता उन्होंने दे दिये और उनका वकिल थोड़ी सी जो लेकर के आए मैं यह जो नहीं लेदी तो ऐसा कर कि अद्धत गुदार ले उन्मे शरीक के घर में वो जब जाने लगी उन्मे शरीक जो है यह बड़ी फयास खातून थी और लोगों को खिलाना पिलाना दादो देश करना बहुत मालदार खातून थी उन्मे शरीक इनका घर भी बड़ा है तो जा उन्मे शरीक के घर में इद्धत गुजार ले तो जब चलने लगी तो खाय रुख रूँ वो उन्मे शरीक का मामला ऐसा है तिलक इमरातू या वशाहा सहाभी चुकि दादो देश बहुत करती है खिलाती खिलाती बहुत है मेरे सहाभा बहुत आते जाते हैं तो बेपरदगी का अंदेशा है बेपरदगी बेपरदगी की ज़गे से और पहाष्य और बेहियांई की ज़गे से मुल्क में ये मसाईल रेप जैसे य 루म ले रहे इसमे ب 약शे है इसे कहा गया कि देख महाँ मेरे सहाब बहुत आते हैं तो ऐसा कर तू उनके हाँ इद्दत मत गुजार इसलिए कि बेपर्दगी का अंदेशा है तो तू ऐसा कर की अबदुल्लाह इद्धने मुप्तूम के हाँ इद्दत गुजार ले वे तू अंदेशा है अगर इतिफाक से तू कपड़े बदल रही हो तो अगर इतिफाक से अगर तू कपड़े बदल रही हो और जब तू हलाल हो जाए तीन हैस गुदर जाए तो पिर मुझे बताने मुझे बताना कहती है फलमा हलल तू जब मैं हलाल हो गई तो जखर तू लहुँ तो आपके पास आई और कहा कि अल्ला के रसूल मेरी इद्दत पूरी हो गई है अब दो आद्मियों का पेगाम निकाह मेरे पास आया है कहा कि कौन कौन है और दूसरे मुझे अबिया इद्दत पूरी इद्दत पूरी है कहा कि यहां तक मुझे अबिया इद्दत पूरी है वो तो बहुत फ़की आद्मियों का पास तो पैसा हुचा ही नहीं है कम से कम लड़का ऐसा हो जो कमा खिला सकता हो अपने भीनी का पेट पर सकता हो ऐसे लड़के के हेबाल अक्ड में लड़की दीजी कहा कि हज़रत ठीक है वो गरीब आद्मिय है अबू जहम का क्या मा मिला है कहा अम्मा अबू जहमिन फला यदव असाह अनातित ही वो अपना सोटा अपने गंडे से उतारता ही नहीं है यानि जर्राब लिन्लिसा और अवरतें को बोल मारता है देड़्े मारता है खुब पीटता है वरतों को इसका मतलब जिर्फ हाथी से नहीं मारता गंडे से खुब सुटाई करता है अम्मा अबू जहमिन फला यज़ू असाव अन आते ही जहां तक अबू जहम का मामिला है ये अपना सोटा अपने कंडे से उतारता ही नहीं है अब बताओ क्या नमाज पढ़ते वक्त भी सोटा रखे रहते थे कसरत का इतिवार करते हैं आपने कंडे से उतारता ही नहीं है याने कसरत का इतिवार किया जाएगा अक्सर मवाके के उपर वो सोटा अपने कंडे पर रखे रहता है तो अगर ये तूती कभी कभी चुप हो जाती है मगर अक्सर आवकात में बोलती रहती है तो तलाप नहीं पड़ी इस हड़ी से पाकिर हो शुआ है वाँजलना इलएक जिक्र लितु बैइना लिन्नासि मानुजिल इलेहिम वला लुम्ने सफक्रून फिक्र होगी किताब सुन्त के दाएरे में रह चलके फिक्र को बेमहार नहीं छोड़ा जा सकता फितना यहीं जनम लेता है जिक्र को बेमहार छोड़ दिया जाए और वहाँ ऐसे उसूल बनाए जाए और उन उसूल पर मसाईल मतफर्रे किये जाए और वहदी से ठक्रा जाए अकलाफ नहीं है अकलाफ नहीं है आपने फरमाया को ऐसा कर उसामा इबने जाए से निकाह कर ले किते है अलाग रिसल मुझे वह पसंद नहीं है तो करी का कि कर ले कर ले इनके उसामा उसामा के साथ निकाह कर ले कैए नभी करीम ने जब दो मरतबा कहा तो मैंने कहा कि अब नभी की बात में खैर तो होगी मैं निकाह से लिए फना कहा तू कहते हैं नभी की ये बात मानने पर मुझे इतना अच्छा लगा फजाल अल्लाह भी ही खैरन अल्लाह ने इस निकाह में इतना खैर फर्माया कि औरते रश्ट करती थी कि जोड़ी हो तो ऐसी हो वागतु भी तू वागतु भी तू मेरे उपर रश्ट किया जाता था औरते करके जोड़ी हो तो फातिमा बिन बेखा जो उसामत इस्तिलाल ये करना था कि वित्र को बेलगाम न छोड़ा जाए बलके किताब उस्ट के दाहरे में रह करके इस्तिहाद किया जाए इस्तिहाद का मुंकिर कौन है देखे इस्तिहाद किया इमाम मालिक में भी और इमाम शाफ़ी न भी इमाम मालिक को एक अधर मिलाए जाए हम जब एक दो जोड़ा इसलिए कि उनकी दलील हदीश के मताबब थे अब इस हदीशे पाके रोश्री में लेखिए और इसलिएखे लिए पाकाम हदरतい अबूहरे रहा थार्माते हैं कि चनाब महम्म्मत रसुलिशन जब कोई फैसलाक करने का माला फैसलाक करे फैसलास सही हो जाए इस्तिहाद करे usedएब पाइसलास सही हो जाए हमारे ने सिक सारे इमा महतरम है इस्तिहाद गलत भी हो गया तब भी एक अजर के मुस्तिक देखिए हदरत इमाम माली का इस्तिहाद यहां गलत है इमाम शाफ़ी का इस्तिहाद सही है फिर भी इमाम माली को एक अजर मिला उनके इस्तिहाद का और माम शाफिर हमें तुल आले को दो एतिन में जो उनकेश का